नेक्स शॉट में अगर हम जाएंगे तो सेम आप देखो के यहां पे जो होता है बात की यहां से अगर आप इस में जाओ तो यह बोलता है नमस्ते सर जी अब मतलब यह जो इसका जो डेटा था हम कैसे करेंगे अब आजाओ इधार यह पूरा घूम के पीछे वैसे ही जैसे हम घूम करके नमस्ते सर जी बोल रहा है पहले तो घूमा हुआ सिफ हाथ को घूमा के नमस्ते सर जी करेगा तो कैसा था सबसे फर्स्ट की इसका आप पोज मोड में जाओ दिन इसको थोड़ा सा घूमा हुआ इधर पैर इसकी उठी वे उपर थोड़ा सा यूं यूं और यह गुमा हुआ है इसका लेग यह सब इधर के तरफ एनिमिशन के लिए और यह हाथ तो था इसका यहाँ पे और हाथ के साथ यह यह देन हैंड का जो अस्टाइल था इसका सॉरी ओ यूं हाथ को पकड़ा था यहाँ पे बेठा देंगे हाथ को देन इसे यूं और इसे यूं रखेंगे फिर इसको घुमाओगे थोड़ा सा इधर के तरफ यह गुमता है थोड़ा सा इधर के तरफ यह गुमता है यूं इसके तरफ नमस्ते सरजी बुलेगा तो यह होगा थोड़ा सा यहाँ पे हाथ रखेगा और यह कर दो आप यहाँ पे और यह इस साथ को उठाके रख दो यहाँ पर कैसे ऐसे देन और प्रेस करके यूँ और इसका एल्बो कंट्रोल को जी प्रेस करके यूँ रखो तो क्या होगा यहाँ से मूव करके यहाँ पर है और इसका जो एल्बो कंट्रोल को ऐसे रखो तो यह बोलेगा यहाँ पर घुमा हुआ था यहाँ पर यहाँ पर प्रेस पॉजिशन था तो यहाँ पर क्राइश करके और प्रेस करके अलम ड्रोटेसन तो यह बोलेगा ओके सॉरी एक फिर्म इसको डिलेट कर दो इसको डिलेट की फिर्म ताकि यह शृंक ना Remoel होगा है ना इसमें बोलेगा अरे नमस्ते बेटा बोलता है यहां से तो यह नमस्ते सर्जी बोलता है ना तो हाथ को भी यहां से उठाएगा हाथ को जूड़ेगा दोनों तो यहां ही से यह हाथ जोड़ने वाला है तो चलो हैंड को मेरा गला थोड़ा साथ नहीं दे राज आई प्रेस करके इसको और आई प्रेस करके इसको रोटेस्टन लोकेशन लगा दो यह लग गया यहां से यहां तक सेम है और यहां बोलता है नमस्ते सर जी यहां तक अचानक हाथ को जोडता है तो यहां से अचानक हाथ उठाएगा नमस्ते सर जी तो हम एक पोज बनाते हैं that means कि सिर्फ हैंड को जोड़ना है जी प्रेस करके और पहले पोज बना लो हाथ को sorry और इस हाथ को लेके आएगा इधर और इस हाथ को लेके इधर और इसको करेगा इस एंगल पर और और हाथ को यह घुमेगा ऐसे और यह हाथ को भी उठाएगा यहाँ से जी और गुरु जी को परनाम करेगा ऐसा कुछ हाथ गुमालो इसको इस एंगल पर इस एंगल पर हाथ को जोड़ना है इसको something यहाथ को जैसे जोड़ते हैं वैसे देखो गाई animation बहुत ही long process होती है तब जाके होती है तो आप इसको ऐसे animate करो की frame करो and g press करके हाथ को जोड़ेगा यहाथ और इस हाथ को जोड़ेगा यहाथ और यह प्रापर पोजिंग बनाऊगे simple ऐसे और इधर से इधर और इधर से इधर आथ को थोड़ा सा ऐसे maintain करेगा and इसको थोड़ा सा यह रखेगा यह नमस्ते सर जी यह इह अहाथ को यह रखेगा नमस्ते सर जी और इसको रख लेगा यहाँ पर पैर को माल लो थोड़ा सा बच्चा है नटकट है थोड़ा सा हाथ को यह something कि देखो character का जो behavior होता है उसके हिसाब से उसका body language भी ऐसे एक बार बोलता है नमस्ते सर जी something तो all select करके आप यहां पे सबसे पहले ए पकड़े हो all selected i press करो location rotation कर दो इसको on कर दो so क्या करेगा यह जब नमस्ते सर जी बोलता है तो मुझे ऐसा लगता है कि यहां से होना चाहिए पहले ही नमस्ते जब बोलता है तो क्यों ना हम यहां से करें something यह एक फिल आएगा नमस्ते सर जी और यह लेग वला जो अंदाज है थोड़ा सा नीचे रखते हैं ज्यादा नहीं हाथ को ऐसे हलका सा ओके अंडू कर अटो की है न तो यहीं पर करना था मुझे यहां पर पैर यह जो उठा रहा है इसको भी यहीं पर रखो यहां पर मतलब इस फ्रेम पर जाके इसको जी प्रेस करके नीचे ही रखो इतना ही उठता है तो मतलब क्या हुआ यहां से फ्रेम में बोल रहा है नमस्ते सर जी है न उसको यहां पर एक चीज और हम मार्क कर सकते हैं कि इसका नेक को भी थोड़ा सा और जुकाएगा ऐसे तो एक और इंटरेस्टिंग आपको लगे है करेक्टर तो ऐसे आपकी मर्क जी ना इसको थोड़ा सा जूम करके इसकोरपर आप इसको सेट करो इसके उपर वाँ और यह क्या करेंगा जो पहला फ्रेम पे जो की फ्रेम था हमारा इसको कॉपी करेंगे और all selected all selected यहाँ पे ए प्रेस करके और इसी को आप कर दो फिर से नमस्ते करके थोड़ा दे रुखता है नमस्ते सर्जी करके यहां तक करता है कैसे है यहां तक सेम रहेगा यहां तक जाकर फिर अपना पोजिशन पर आता है इसको पेस्ट करो इसको सब को लेना था गलती हो गया all selected all selected a तब इसको हम लोग ctrl c करते हैं और यहां पे जाके वही पोज को वापस लाते है पेस्ट करके है क्या यहां गरवड हो गया कि एक मिनट इसको निकाल दो ऐसे आजाएगा न हाँ सॉरी तो अब इन सब को all selected बहुत ढंक से आपको पकड़ना होगा इसको और यहां से इसको क्या करो shift d इसको यहां तक सॉरी यह दोनों है हमारा इसको यहां रखना होगा इसके उपर ही और इसको कॉपी करके shift d और इसको रख दो यहां यहां तक बोलेगा नमस्ते सर्जी से हाथ जोड़के और यहां पर आ जाएगा पहला position पर यह इस ही को ले लो अगर यहीं से अगर मैं इस position को ले देता हो copy all सभी selected है न हाँ all selected रखो all selected और ctrl c और इसको कर देते हैं यहां पर ctrl v paste मतलब पहला position पहाँ जाएगा ऐसा करना था मेरा का पिर से अपना position पहाने के लिए तो आप चाहो तो इसको और बढ़ा सकते थे अब यहां से जो camera चला यह इस last में बताता हूँ उसके बाद मैं speed video में दूँगा इसको तो यह नमस्ते सर जी फिर यह चलता है नमस्ते सर जी अरे नमस्ते बेटा यह इभी इधर से बोलता है कि यह यहां 50 frame पे जाके यह भी घूमता है इधर तो अब मेरा इसका काम शुरूँगा तो हम pause mode में change करेंगे इससे again and इसके ओपर काम करेंगे अरे नमस्ते बेटा तो यह नमस्ते बेटा करता है एक मिनट इसको फिलाल इसको इधर एक camera रहां दो यार गलती से हो गया इस camera में जाओ जहां पर हमें देखना है यहां पर just do this कहां गया यह इस पर जाएंगे इससे select करेंगे इसको थोड़ा zoom करो और इससे upset करो अभी इसका position क्या होगा कि जैसे 50 frame के बाद इसका change होता है मतलब 51 59 frame से इसका camera आता है आप देख सकते हो यह है ना यहां पर आप देख सकते हो change होता है camera इसमें है ना देखो यहां से camera जैसी change होता है 59 पर तो all selected इसका all control selected आई प्रेस करके एक location rotation डाल दिया automatic on है और यहां से करता है नमस्ते बेटा मतलब यह घूमता है यहां से यहां तक same रहने दो 60 film कितना पर बोलता है sorry अरे नमस्ते बेटा बोलता है यहां तक मालो कि इसका same value रहने दो location rotation duplicate करके अब हम इसका change करेंगे कि यहां से जब change होगा 80 film पर मालो कि रहे नमस्ते बेटा बोलके खतम करता है short को तो इसका कैसे position होगा पहले तो यह नमस्ते करता है तो इसका position में changes आएंगे लाइक यह और हाथ को उठा लेगा यह इधर G press करके हाथ को उठा के लागा इधर और body को थोड़ा सा rotation करके सीधा करेगा यह और यह गुमेगा यहां पर something यह और यह हाथ को भी बोलेगा नमस्ते बेटा बोलेगा तो यह थोड़ा सा sir को जुकाएगा है ना ऐसा यह भी परनाम नहीं करेगा लगे तो आप इसको यहां रख दो फिर इसको setting कर दो कि ऐसे हाथ रख दिया है ऐसा index के उपर something साथ को थोड़ा सा इसे sorry तो फोड़ा सा गुमा दिया एंड जी प्रेस करके इसको set कर दो यह थोड़ा सा sir को जुकाता है सिर्फ नमस्ते बेटा तो यहां पे करेगा R प्रेस करके नमस्ते बेटा बोलेगा सी फिरम पे हैना आई प्रेस करके प्रेस करके इंसर्ट कर दो मतलब all select तो है ही तब आई करो ताकि आपका अगला next वाला में skew नहीं करेगा तो यहां तक गुमता है यहां बोलता है यहां तक यहां तक आएगा यहां करेगा यहां नमस्ते करके तो इसमें क्या होगा अब तोड़ा सा देखोगे इसका इसको पकड़ो सिर्फ इसके तरफ अब देखोगे कि इसके फिजकली यह किसको देखेगा तपके को इसे थोड़ा सा ऐसे रखेगा यहां और इसका जो यह जो कंट्रोलर है इसका कंट्रोलर थोड़ा सा यहां रखो एंड लगे तो हाथ को थोड़ा सा उपर उठा दो यहां यहां लगे तो यहां पर इभी कर सकते हो कि हाथ को ऐसे रखता है अंदर और नमस्ते बेटा करके और फिर इसको सर को अचानक सिर्फ उठाता है यहां अच्छ कोर अच्छ गुप्ता जी तो यहां तो यहां तक इसका जो फ्रेम होगा जस्ट ऑल्ल से बैसा जेक्ट कर लो गुप्ता जी तरफ देखता है अब गुपता जी के तरफ देखेगा तो कैसे होगा यहाँ पे just यहाँ पे all करो all selected आई प्रेस करके 100 फ्रेम पे all location कर दो मतलब यहाँ तक अरे बेटा बोला अरे गुपता जी अच्छा गुपता जी बोलेगा तो यह इधर मूँ करेगा यहाँ पे तो चलो इतना गुमालो कि सब को एक साथ अगर गुमाओगे तो थोड़ा सा प्रोब्लम होगा इस अलका सा यहाँ पे इसको छोड़ के इसको छोड़ दो डिसलेट कर लो इसको और इसको डिसलेट कर लो कंट्रोल से होता ना तब आप जाके इसको स्वरी इसको क्या करेगा थोड़ा सा इधर घुमेगा गुपता जी के तरफ देखेगा मालो इतना यह बोलेगा अरे गुपता जी तब तक हाथ का थोड़ा सा एक्षन होगा वह उपर आ जाएगा हाथ इसका यहाँ पे एक्षन लाएगा सम थोड़ा सा बोड़ी एक्टिविटी यह यह एंड हाथ को थोड़ा सा निच्छे ऐसा तो ए आई प्रेस करके अब लेवल कर दो तो क्या होगा अरे नमस्ते बेड़ा अचे गुपता जी एक बात बताए अपको आरे मस्तर जी बताओ इसे सर्मान की कोई बात नहीं है अब कैमरा जो चेंज होता है तो तपाकी इधर से इसके तरफ अभी कैमरा जो चेंज हुआ अभी यहाँ पे यह क्या करेगा तपाकी अपना एक्शन करेगा इस धर के तरफ कि इसके तरफ करेगा थोड़ा सा चेंज तो अब इससे क्या करो पोज मोड से पहले निकलो इसको छोड़ के हम दूसरा सेलेट करते हैं इसको पोज मोड में जाते हैं इसको आप सेट करो यह बुलता है यहाँ पर All नेफिक हम पहले आई प्रेस करके इसका एक इस अान पर करो आई में प्रेस करिके यह आई मास्टर जी बूलता है तो इधर मू earth कर लेगा ना इसको पहले मास्टर जी के तरफ से बोलेगा और थोड़ा सा यूं करेगा थोड़ा सा गुमते हुए यह बोलेगा मालो इसका एक्षन है इसको थोड़ा सा यहां से आएगा यह बेटर होगा तो अब देखो यहां पर एक बार शॉट देखो क्या दिखा रहा है अब यह अच्छा गुपता जी बोलता है तो यह कैमरा कहा होना चाहिए इसको थोड़ा सा और कम करो all selected all है ना All selected है Sorry undo करो पहले undo करो अब all select करो और फिर हम यह कहां से कहां है अच्छा यह head कहना यहां तक जटके से और तो यह camera जो होगा अब देखो यह कौन सा camera यहां पर है आइधिंग टपा की camera है तो यहां पर पकड़ो तपा की camera और यह camera में क्या करना है कि जब यह master जी बोलता है तो इसके तरब camera वहना चाहिए तो इस camera को क्या करना है रोटेट कर देना थोड़ा सा कौन सा camera है जो अभी अलड़ी selected है यहां पर आप देख सकते हो तो आप इसको पोज मोट से अब निकलो बाहर camera select करो और एक camera में थोड़ा सा animation होगा यह बोलेगा यहां से एक camera गूम जाएगा मतलब camera यहां से था 180 पर आई प्रेस कर दो और location rotation लेलो प्लस साथ में इसका हम यह भी on कर लेते है राइट क्लिक की फ्रेम और यहां से करता है यहां तक घूमा बोला अरे master जी जब बोलता है और I press करके यहां भी हम location rotation दे देते हैं इसको भी insert की frame कर देते हैं that's it that's mean क्या हुआ कि यहां यहां पे same value होगा इसका और जब यहां से होगा यह क्या बोलता है अरे master जी बोला तो यह camera अब zoom से हो जाएगा उधर तो R R और Z axis पे इसको घुमा लो camera को इधर ऐसे ओके और camera जैसी घुमता है उसका हम focus करते हैं master जी के तरफ और थोड़ा सा camera R प्रेस करके Z axis पे और हम master जी के तरफ locate करेंगे something ऐसा और थोड़ा सा R प्रेस करके यू रखो इसको master जी को रुक के देखेगा camera यह बोलेगा अब देखो एक बार कैसा चल रहा है शॉट अरे नमस्ते बेड़ा अचे गुपता जी एक बात बताए आपको अरे master जी बताओ ऐसे सर्मान की कोई बात नहीं है मालो यह आपकी घर है नमस्ते सर जी अरे नमस्ते बेड़ा अचे गुपता जी एक बात बताए आपको अरे master जी बताओ ऐसे सर्मान की कोई बात नहीं है मालो यह आपकी घर है यह बोलेगा थोड़ा से camera में treatment कर देता हूँ नमस्ते सर जी अरे नमस्ते बेड़ा अचे गुपता जी एक बात बताए आपको आरे master जी बताओ ऐसे सर्मान की यहाँ पर जाने के बाद एक camera को मैं चाहरा हूँ कि camera suddenly फिर से इधर घुमेगा तक कि इसका dialogue चल रहा है continue तो camera को आप थोड़ा सा R प्रेस करके Z axis पे अभी गुमा दो इधर और इसका जो frame होगा थोड़ा सा कम कर देता है स्वरी इसको 60 कर दो 60 पे रखो और 60 पे ही रखके इसको हम लोग रखते हैं और Z axis पे थोड़ा दोनों दिखे ऐसे और इसका चलो छोड़ दो तो अभी जो भी हमने animation किया अभी एक बार आप समझ लो जैसा मैंने बताने के कोसिस किया अच्छे गुपता जी एक बात बताए आपको अरे मस्टर जी बताओ ऐसे सर्मान की कोई बार नहीं है मानलो यह आपकी घर है ठीक है तो यह लास्ट का जो camera किया वो मुझे उतना अच्छा नहीं लगा लेकिन यह हम हटा सकते हैं लेकिन चलो अभी मानलो कि यही techniques होता है जो आप कितना सोच पाते हो क्योंकि आप अपना वीडियो को अपने तरीके से बनाओगे लेकिन यह तरीका होता है बनाने का जो पूरा speed में दिखाऊंगा पूरा shot अब देख पाओगे इस वीडियो के अंदर क्योंकि अभी अभी एक घंटे का वीडियो हो गया तो आप continue वीडियो को watch करते रहिए और देखते हैं इसका final result क्या होता है next वीडियो में ओके तो देखते रहिए watch करते रहिए करते रहिए करते रहिए करते रहिए करते रहिए करते रहिए झाल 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 तो इस वीडियो में मैं इतना ही रखूँगा और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए याअ झाल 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 झाल